अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं हूं Faid Malik और आप देख रहे हैं Islami Akhlaq।
दोस्तों, आज मैं एक नई वीडियो के साथ आप लोगों की खिदमत में हाजिर हुआ हूं और आज मैं आपको बताने जा रहा हूं कि अगर आप सुबह के वक्त खाली पेट दही में आधा चम्मच मिलाकर खा लिया करें तो इंशाअल्लाह आपका जितना भी पेट बाहर निकल आया होगा वो सारा का सारा अंदर चला जाएगा और आपका पेट बिल्कुल पतला यानी स्लिम हो जाएगा। और जिन लोगों की कमर मोटी है, जिन लोगों की टांगों पर ज़्यादा चर्बी चढ़ चुकी है, कमर मोटी हो चुकी है, इंशाअल्लाह वो भी स्मार्ट होना शुरू हो जाएंगे। और मैं उम्मीद करता हूं कि आज ये वीडियो आपको बहुत ज़्यादा पसंद आएगी, क्योंकि आज की वीडियो में दही के हवाले से कि दही में ऐसा क्या मिला लिया जाए जिसका इस्तेमाल करने से आपका मोटापा कम हो जाएगा और आपके पेट की चर्बी कम हो जाएगी। दोस्तों, दही तो हर कोई इस्तेमाल करता है। सुबह के वक्त तकरीबन 100 में से 80% लोग ऐसे ज़रूर होंगे जो सुबह के वक्त दही का इस्तेमाल लाजमी करते हैं। अगर उन लोगों में से कुछ ऐसे लोग भी हैं जो मोटापे का शिकार हैं और वो भी दही का इस्तेमाल करते हैं, तो आज से वो दही में ये एक चम्मच मिला लिया करें जो आपको आगे बताने जा रहा हूँ। इंशाअल्लाह फिर देखें कि आपके पेट में कमी आना शुरू हो जाएगी। आपका पेट जो बाहर की तरफ निकला है वो अंदर की तरफ जाना शुरू हो जाएगा। दोस्तों, जिस माहौल में आप ज़िंदगी गुजार रहे हैं उसका आपके वज़न पर गहरा असर पड़ता है। जिन जगहों पर ताज़ा और साफ़ सुथरी हवा नहीं होती या ज़्यादा तेल वाले खाने खाने का रिवाज होता है, वहाँ अक्सर लोगों का वज़न बढ़ जाता है। इसी तरह जहाँ मोहल्ले में चहलकदमी या हल्की फुल्की एक्सरसाइज और खेल कूद के मौके ना हो, ऐसी जगहों पर भी लोग मोटापे का शिकार बहुत जल्द हो जाते हैं। अगर आप जिस्मानी वज़न में कमी लाने की कोशिश कर रहे हैं लेकिन नाकामी का सामना है तो उसकी वजह आप खुद भी हो सकते हैं। दोस्तों, जब हम बहुत सी मेडिकल का इस्तेमाल करते हैं, हकीमों से इलाज करवाते हैं, डॉक्टरों से इलाज करवाते हैं, बहुत सा पैसा बर्बाद कर देते हैं और हफ्तों की, महीनों की, सालों की मेहनत के बाद अचानक जब मालूम होता है कि आपके वज़न में तो एक किलो की भी कमी नहीं आई, तो कैसा धक्का लगता है, तो फिर कैसा महसूस होता है जब इतना पैसा लगाने के बावजूद, इतनी मेहनत करने के बावजूद भी वज़न में कमी नहीं आती, तो फिर क्या महसूस होता है। हकीकत तो यह है कि आपकी ज़्यादातर आदतें ऐसी होती हैं जो इस मकसद के हुसूल में रुकावट साबित होती हैं और आपको इसका इल्म भी नहीं होता कि मोटापा क्यों होता है। अक्सर लोग कहते हैं, जिनमें मर्द और औरतें दोनों शामिल होते हैं, कि मैं मोटा क्यों हो गया, मैं मोटी क्यों हो गई। ये सवाल हर मोटा आदमी, चाहे वो मर्द हो या औरत, ज़रूर सोचता है, मगर उसका जवाब क्या है? उसका जवाब सिर्फ एक है कि मोटापा हमेशा ज़्यादा खाने के अमल से होता है। जब आप खाना शुरू कर देते हैं तो वो हमारे जिस्म में चिकनाई की शक्ल में जमा होती रहती है और वज़न में इजाफे का सबब बन जाती है। इसलिए उसके साथ साथ अगर आप मुनासिब वर्जिश कर ली जाए तो बेहतर है।
एक और अहम बात की शादी के बाद अक्सर मर्द और औरत का भी वज़न बढ़ जाता है और वो भी बहुत जल्द मोटापे का शिकार हो जाते हैं। उसकी कई वजह हो सकती हैं। शादी के बाद मियाँ बीवी अक्सर घर से बाहर खाना खाने जाते हैं। बाहर तरह तरह की खाने की चीज़ें मिक्स होती हैं, लिहाजा दोनों अपनी पसंद के खाने खाते हैं और मोटे होना शुरू हो जाते हैं। लेकिन इन्हें अपने मोटे होने का एहसास उस वक्त होता है जब शादी के तीन महीने बाद उनके कपड़े उन्हें फंस जाते हैं और उन्हें पूरे नहीं आते। दोस्तों, शादी के बाद औरतों की एक ख्वाहिश होती है कि वो अपने खाने के ज़रिए अपने शौहर का दिल खुश करें। तो इस ख्वाहिश को पूरा करने के लिए वो अच्छे अच्छे जायकेदार खाने अपने शौहर के लिए बनाती हैं और नतीजा होता है कि मियाँ बीवी दोनों मोटे होते चले जाते हैं। ज़्यादा खाते हैं तो जल्दी मोटे हो जाते हैं। मियाँ बीवी जब तक कुंवारे होते हैं उन्हें अपने लाइफ पार्टनर ढूंढने की फ़िक्र लगी होती है। इस वजह से वो स्मार्ट रहते हैं, फ़िक्र की वजह से वो मोटे नहीं हो पाते। लेकिन शादी के फ़ौरन बाद वो ज़हनी तौर पर पुरसुकून हो जाते हैं, क्योंकि ज़हनी आसूदगी भी मोटापे का शिकार बनती है। इसलिए मियाँ बीवी भी मोटापे का शिकार बहुत जल्दी हो जाते हैं। आज हम इसी हवाले से आपके लिए एक नुस्खा लेकर हाजिर हुए हैं। बहुत ही छोटा सा है, जो लोग दही का इस्तेमाल बड़े शौक़ से करते हैं और वो जो लोग दही का इस्तेमाल बड़े शौक़ से करते हैं और मोटे भी हैं, तो दही में जो मैं आपको बताने जा रहा हूँ वो मिला लिया करें। इंशाअल्लाह फिर देखिए आपका वज़न और मोटा पेट कैसे कम होना शुरू हो जाएगा। सुबह के वक्त जब आप दही खाने लगें तो बाज़ार से दालचीनी मिलती है। दालचीनी आपको किसी भी पंसारी की दुकान से मिल जाएगी। हो सकता है आपके घर में भी मौजूद हो। दालचीनी आपको बहुत ही कम पैसों में मिल जाएगी और सुबह के वक्त आप जितनी भी दही खाते हैं आपने उतनी ही दही लेकर उसमें चीनी नहीं डालनी। ये बात याद रखनी है कि दही में चीनी बिल्कुल भी नहीं डालनी और उसमें आपने दालचीनी को करीब आधा चम्मच दही में मिक्स कर लेना है अच्छी तरह से और उसको आपने खाली पेट खा लेना है। ये करके देखें, अभी तक आपने जितने पैसे बर्बाद किए हैं, जितनी हकीमों को, डॉक्टरों को चेक करवाया है, आपने मोटापे के लिए मेडिसिन इस्तेमाल की हैं, लेकिन आज का ये नुस्खा इस्तेमाल करके देखें। हो सकता है कि आपको ये हकीम ने ना बताया होगा, किसी डॉक्टर ने ना बताया होगा। आप ये खाली पेट दही का इस्तेमाल कर लें, आधा चम्मच दालचीनी दही में डाल लें और उसका इस्तेमाल करें। दूसरे या तीसरे ही दिन आपको अपने अंदर वज़न कम होना दिखने लगेगा। और जो अहम बात है वो ये है कि जो औरतें हमल की हालत में हैं वो इस नुस्खे से फ़िलहाल दूर रहें। जब वो फ्री हो जाएं, फारिग हो जाएं, तो फिर वो भी इसका इस्तेमाल कर सकती हैं। हमारे पास बहुत सारे ईमेल्स और मैसेज आ रहे थे कि हमें शुगर की दवाई बताइए। तो अगर आपको शुगर की बीमारी है या धात की बीमारी है या मर्दाना ताकत से रिलेटेड कोई भी बीमारी है तो हमारे पास इन सब बीमारियों की दवाई मौजूद है, जिससे आपकी बीमारी गारंटी से जड़ से ख़त्म हो जाएगी। आपको सिर्फ ये दवाई एक बारी मंगानी होगी एक बार से ही आपकी दवाई से आपकी जो बीमारी है वो जड़ से ख़त्म हो जाएगी इंशाअल्लाह। हमारे जो आलिम हैं उन्होंने इस दवाई पर पढ़ाई की है, वसाइफ़ की हैं। तो अगर आप दवाई मंगवाना चाहते हैं तो हम कुरियर से आपके पास दवाई भेज देंगे। दवाई के प्राइस भी ज़्यादा हाई नहीं है। दवाई मंगवाने के लिए आप स्क्रीन पर दिए गए नंबर पर व्हाट्सएप करके दवाई ऑर्डर कर सकते हैं और ज़्यादा जानकारी के लिए आप व्हाट्सएप पर मैसेज करें।